Hello everyone, welcome to the Pravesh sir classes. So in the last video we have covered uh, introduction of trigonometry and exercise 8.1. Today in this video we are going to cover our exercise 8.2. तो 8.2 करने के लिए हमें उस उसका थोड़ा इंट्रोडक्टरी पार्ट भी देखना होगा। तो लेट्स बिगिन। तो आज हम क्या पढ़ेंगे? इंट्रोडक्शन टू Trigonometry की एक्सरसाइज 8.2। सो, पिछली एक्सरसाइज में हमने देखा था कि Trigonometry का जो पिलर है वो क्या है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो। बट हमने उन रेशो में जो हम थीटा यूज कर रहे थे ना, रेशोज क्या थे हमारे, छह रेशो थे ना, जिसमें से एक रेशो हमारा था, जिसमें से एक रेशो हमारा ये था साइन, और इस रेशो को लिखने के लिए मैं इसके साथ क्या यूज करी थी, थीटा एंगल, यही मैं यूज करी थी ना, साइन थीटा। सो इसका मीन्स क्या था कि हमने एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो के साथ एक एंगल का यूज किया था, बट उस एंगल की कोई पर्टिकुलर वैल्यू नहीं थी। एंगल्स तो बहुत होते हैं, 0 से 180, 180 से भी आगे 360 है ना, 360 से भी ज़्यादा होते हैं, बट हम जो बेसिक एंगल्स पढ़ते हैं वो 0 टू 360 होते हैं ना। तो अब इस थीटा की अगर मैं वैल्यू दे देती 0 डिग्री, 90 डिग्री, 180 डिग्री या 45 डिग्री या 60 डिग्री, तो इस रेशो का जो आ, क्या इसमें वेरिएशन आता, इस रेशो की वैल्यू में क्या वेरिएशन आता, वो हमें इस एक्सरसाइज में देखना है। तो बेसिकली हमने लास्ट एक्सरसाइज में पढ़ा था कि हम एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो को थीटा के साथ कैसे लेके चलते हैं, और इस एक्सरसाइज में हम देखेंगे एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो को हम थीटा की किसी पर्टिकुलर वैल्यू, किसी स्पेसिफिक या पर्टिकुलर वैल्यू पे हम उसको कैसे लेके चलते हैं, ठीक है। पर्टिकुलर और स्पेसिफिक वैल्यूज पे हम कैसे लेके चलते हैं, तो यही हमने देखा था ना, यही मैंने लिखा है trigonometric ratio for some specific angles. कुछ ऐसे स्पेसिफिक एंगल्स, स्पेसिफिक होता है यूनिक, है ना, स्पेसिफिक इज की कुछ, जैसे स्पेसिफिक इज लाइक कि हमने एक साइन थीटा लिया, उस थीटा के हम कुछ स्पेसिफिक एंगल्स के बारे में ही बात करेंगे, हम जीरो से लेके इन्फिनिटी एंगल्स में नहीं घुसेंगे। हमारी टेंथ क्लास में हमें सिर्फ कुछ स्पेसिफिक एंगल्स को लेके ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के साथ चलना है, ठीक है। तो इस एक्सरसाइज में हम कौन कौन से स्पेसिफिक एंगल्स लेंगे वो देख लें। सो, इसमें हमें कौन कौन से स्पेसिफिक एंगल्स लेने हैं वो हमारे होंगे सबसे पहले 0 डिग्री, thirty degree, forty five degree, sixty degree and the most important ninety degree. तो आपने देखा हम सिर्फ एक्यूट एंगल्स और राइट एंगल को लेके चलेंगे, हम राइट एंगल के आगे ऑब्ट्यूज एंगल्स में हमें नहीं जाना। हमारा टेंथ के सिलेबस में सिर्फ यही स्पेसिफिक एंगल्स हैं जिनको हमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के साथ लेके चलना है। क्लियर है? और आगे भी हम नेक्स्ट एक्सरसाइज में पढ़ेंगे कुछ और रेश, कुछ और एंगल्स को हम कैसे चेंज करेंगे इन्हीं पर्टिकुलर एंगल्स में। सो, अ, करते हैं हम पहले 8.2 स्टार्ट करते हैं, फिर नेक्स्ट, अ, नेक्स्ट एक्सरसाइज के बारे में बाद में बात करेंगे। हम कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करेंगे, तो हम बेसिक बेसिक स्टेप्स लेके चलेंगे जिससे हमारे दिमाग में कोई भी डाउट ना रहे, ठीक है। सो, हमें ये स्पेसिफिक एंगल्स के बारे में बात करनी है, ठीक है। अच्छा, तो इन जो ये जो स्पेसिफिक एंगल्स है ना, इनकी वैल्यू हर रेशो के लिए है। साइन रेशो, कॉस रेशो है ना, sine, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, cosec theta, इन छह रेशो के लिए इन पर्टिकुलर छह एंगल्स पे वैल्यूज हैं। तो उन वैल्यूज को हम स्टडी करेंगे, वो वैल्यूज को, उन वैल्यूज को हम लर्न कैसे करें, उनसे क्वेश्चन कैसे सॉल्व करें, हम वो भी देखेंगे। तो let's move to those values. So अब देखो मैं तुम्हें बताती हूँ, जैसे मैंने कंसिडर करा this is a right angle triangle, ये हमारा 90 डिग्री होता है, इसको ना आ, एक मिनट, इसको नाम दे देते हैं, ठीक है, ए बी सी, ये मैंने नाम दे दिया। सी पे राइट एंगल है, ये तो क्योंकि ट्रिगो का तो यही है कि सबसे पहले एक राइट एंगल होना चाहिए, है ना, जब भी वो राइट एंगल ट्रायंगल पे ही हम Trigonometry का यूज़ करते हैं। तो राइट एंगल है, मैंने इसको बोला ए जो हमारा एंगल है वो हमारा थीटा है। तो अब मुझे जो साइन ए निकालना है दैट इज साइन थीटा, तो इस ए के लिए जो पर्टिकुलर वैल्यूज मैंने ली है थीटा की, वो क्या क्या ली है, zero, thirty, forty five, sixty, ninety. पहले तो हम क्या करते थे कि साइन थीटा की वैल्यू निकालो, कैसे निकालते थे साइन थीटा की वैल्यू, क्या होती थी, P upon H perpendicular upon hypotenuse, और हमारा निकल जाता था। बट इस एक्सरसाइज में हम क्या देखेंगे कि साइन थीटा की वैल्यू, थीटा हमारे पास थीटा की वैल्यू है, साइन जीरो मैंने लिखा, तो साइन जीरो पे जब हमारा थीटा जीरो है तो क्या है उसकी वैल्यू, जीरो। अब हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू है, पहले हम उसकी वैल्यू निकाल रहे थे, अब हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू हमारे पास होगी और हम उससे साइड्स भी निकाल सकेंगे। पहले हम क्या कर रहे थे, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकाल रहे थे साइड से, अब हमारे पास साइड्स नहीं होगी ज्यादातर, हमें क्या करना होगा, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का यूज करके साइड्स भी फाइंड आउट करनी होंगी, ठीक है। सो, सबसे पहले हम अब देखो इस टेबल को लर्न करना, आप सोच रहे होंगे अरे ये क्या कितनी हार्ड सी टेबल है, है ना, लग भी रही है देखने, बट ये बिल्कुल हार्ड नहीं है, इट इज़ वेरी इजी। अगर हमें इसमें से एक भी रेशियोज की वैल्यू याद हो गई तो हमें पूरी टेबल याद है, ठीक है। तो हम देखते हैं हम कैसे याद कर पाएंगे, ठीक है। सो मैंने एक, यहाँ पे मैंने आपको दिखाया कि मैंने एक ट्रायंगल लिया जिसमें हमारा थीटा ए था। जब हमारा साइन पे जो हमारी थीटा की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो डिग्री होगी, तो हमारी, जैसे मैं क्या समझाना चाह रही हूँ आपको कि जब हमारा जो साइन ए है और ए किसके इक्वल है, ज़ीरो के, ज़ीरो डिग्री के, तो क्या बन गया ये साइन ज़ीरो डिग्री। तो हमारा sine zero is equals to zero, अब एक ज़ीरो। तो जब हमारी साइन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो में थीटा की वैल्यू ज़ीरो होगी तो हमारे पूरे ट्रिग्नो ट्रिगो साइन रेशो की क्या वैल्यू होगी, ज़ीरो। सेम जब थीटा थर्टी होगा तो साइन थर्टी कितना होगा, वन बाय टू। जब थीटा फोर्टी फाइव होगा तो साइन फोर्टी फाइव क्या होगा, वन बाय रूट टू। और सेम साइन सिक्सटी क्या होगा, रूट थ्री बाय टू। और साइन नाइन्टी क्या होगा, वन। आप देख रहे हो साइन की वैल्यू इंक्रीज हो रही है, zero, one by two, one by root two, three, root three by two and one, it's increases. ठीक है, अब मैं इसको अगर उल्टा कर दूं, ये देखो मैंने उल्टा कर दिया, मतलब मैंने इसको अब इस ऑर्डर में, उल्टे ऑर्डर में लिखा, तो ये हमारी कॉस की वैल्यू हो गई। मतलब जब साइन 91 होता है तो कॉस जीरो क्या होता है, वन। जब साइन 60 रूट थ्री बाई टू होता है तो कॉस थर्टी क्या होता है, रूट थ्री बाई टू। जब साइन 45 पे वन बाई रूट टू होता है तो कॉस भी क्या होता है, वन बाई रूट टू। जब साइन थर्टी पे वन बाई टू होता है तो कॉस सिक्सटी पे क्या होता है, वन बाई टू। जब साइन जीरो पे जीरो होता है तो कॉस नाइन्टी पे क्या होता है, जीरो। तो दिख रहे हो, देख रहे हो आप, इसकी उल्टी रिवर्स चल रही है कॉस में। कॉस क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, बट वैल्यूज क्या हो रही है, जो साइन की अगर उसको हम उल्टा कर देते हैं तो क्या मिल जाता है हमें, कॉस की वैल्यू इन स्पेसिफिक एंगल्स के लिए। क्लियर है। अब आता है टेन। देखो टेन का हमने फर्स्ट एक्सरसाइज में ही फॉर्मूला पढ़ा था। टेन थीटा को मैं लिख सकती हूँ sine theta upon cos theta, लिख सकती हूँ ना। तो देखो मेरे को निकालनी है टेन जीरो पे कितना होगा, तो टेन जीरो निकालने के लिए व्हाट शुड आई डू, मैं जो साइन जीरो पे जो साइन की वैल्यू है और जो कॉस जीरो पे उसकी वैल्यू है मैं उसको डिवाइड कर दूंगी। This is what I am going to do. तो साइन जीरो पे साइन कितना है, जीरो, और कॉस जीरो पे कितना है, वन, तो कितना हो गया, zero upon one is zero. Same one by two upon में रूट थ्री बाई टू, मैंने क्या करा, टेन थर्टी निकालने के लिए साइन थर्टी और कॉस थर्टी को डिवाइड कर दिया, टू से टू कट गया, क्या बचा, one by root three. Same ये इनको डिवाइड करेंगे तो इससे ये कट हो जाएगा, क्या बचेगा, वन। इनको डिवाइड करेंगे तो टू से टू कट जाएगा, क्या बचेगा, रूट थ्री। अब मेरे को निकालना है टेन नाइन्टी, तो tan ninety is sine ninety upon cos ninety.
क्या होगा? साइन 90 कितना है? वन और कॉस 90 कितना है? ज़ीरो। एक चीज याद रखना, मैंने मतलब ये तो बहुत नॉर्मल चीज है बट फिर भी हम इसको रिपीट कर लेते हैं कि जो ज़ीरो होता है ना वो कभी भी किसी डिजिट को डिवाइड नहीं कर सकता, वो खुद डिवाइड हो जाएगा बट किसी भी डिजिट को डिवाइड नहीं करेगा। अगर यहाँ पे कभी कभी भी किसी भी मैथ्स प्रॉब्लम में आपके पास ये कंडीशन आती है कि आपका जो ज़ीरो है वो किसी डिजिट को डिवाइड कर रहा है, तो उसका आंसर क्या होता है? Not define. हमने आज तक कोई हमारे पास ऐसी चीज़ ही नहीं बनी जहाँ पे ज़ीरो हम, अ, किसी चीज़ को डिवाइड कर रहा है। यहाँ पे आप देखो zero by one, one zero को डिवाइड कर रहा है तो ठीक है, ज़ीरो किसी भी चीज़ से डिवाइड होता है तो क्या आता है? ज़ीरो, पर ज़ीरो किसी चीज़ को डिवाइड नहीं कर सकता, ठीक है। ज़ीरो की हमने कोई मतलब ज़ीरो की हमने मतलब टेबल तो क्या ही होती है ज़ीरो की टेबल बेसिकली वन से या टू से शुरू होती है ना। तो मैं आपको यही सिखाना चाहती हूँ कि कोई नंबर ज़ीरो को डिवाइड कर सकता है पर ज़ीरो किसी नंबर को या किसी डिजिट को डिवाइड नहीं कर सकता, दैट इज नॉट डिफाइंड। तो इसीलिए one divided by zero is not defined. Clear है? अब देखो सेम साइन का कॉस हुआ था उल्टा और टेन का उल्टा क्या होगा? कॉट, इसको उल्टा कर दो, not define, root three one, one by root three zero. Clear है? सेक क्या होता है? सेक का हमने फॉर्मूला पढ़ा था वन अपॉन कॉस, कर दो, कॉस क्या है वन, तो one upon one is one, root three by two इसका reciprocal root three by two, one by root two का reciprocal root two, one by two का रेसिप्रोकल टू और जीरो का रेसिप्रोकल क्या होगा? One by zero, that is not define. ठीक है, सेम सेक निकल गया तो कॉसेक कैसे निकलेगा, इसका उल्टा कर दो, या फिर कॉसेक का हमारे पास फॉर्मूला है that is one upon sine, उससे भी निकाल सकते हो। क्लियर है? साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक आ जाएगा या सेक का उल्टा कर दो कॉसेक आ जाएगा। वेरी इजी। तो इस टेबल को हमें हमेशा क्या करना, जब तुम पेपर देने जाओ या एग्जाम के लिए जाओ तो तुम क्या करो, तुम्हें पंद्रह मिनट तो पहले मिलते ही हैं क्वेश्चन रीडिंग के, फटाफट दो मिनट भी नहीं लगेंगे बच्चों, जाओ जल्दी से जो लास्ट वाली शीट है उस पर पेंसिल से पूरी टेबल ड्रॉ कर लो, और जैसी ट्रिगो का क्वेश्चन है फट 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 पीछे देखा, टेबल से लिखा। और इसको याद करना तो बहुत ईजी है, अगर आपको साइन याद है तो आप पूरी टेबल ड्रॉ कर सकते हो, एक रेशो याद है सारे रेशोज निकल जाएंगे। क्लियर है? आई होप आप सबको टेबल बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अब एक इसका एक क्वेश्चन करते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, कोई भी ट्राई करते हैं और फिर समझ आ जाएगी वो चीज़ और फिर आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। मेरे पास क्वेश्चन आया Sine thirty plus cos thirty की वैल्यू निकालो। तो साइन थर्टी अभी हमने ऊपर देखा, अभी हमने देखा था पीछे, देखो। साइन थर्टी कितना है? वन बाय टू और कॉस थर्टी कितना है? रूट थ्री बाय टू। तो लगा दे value one by two plus root three by two, क्या हो गया? Two one plus root three. ये हमारा आंसर। वेरी इजी, ऐसी क्वेश्चन आएँगे। ये सबसे इजीएस्ट पार्ट था, थोड़ा कॉम्प्लिकेशन भी आ सकता है क्वेश्चन में, वो भी हम आगे करेंगे। मैं आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ने वाली एनसीईआरटी का, या मेरे को कोई भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन मिलेगा मैं सारे क्वेश्चंस कराने की पूरी कोशिश करूँगी। फिर भी अगर आपका कोई डाउट आता है तो you can ask in comment box और you can WhatsApp me on this number, ठीक है, दिस नंबर, ठीक है। I will provide all answers of your questions. Clear है? चलो आगे क्वेश्चंस करते हैं, एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा, एक्सरसाइज करने से पहले आपने देखा होगा एनसीईआरटी बुक्स में एग्जाम्पल्स होते हैं। वो एग्जाम्पल्स क्यों होते हैं कि हम उन एग्जाम्पल से गो थ्रू हो जाए जिससे हमें एक्सरसाइज करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो इस ऐसा ही एक एग्जाम्पल 8.2 को करने से पहले है, उन एग्जाम्पल्स को हम पहले सॉल्व करेंगे एनसीईआरटी, क्योंकि बच्चों एनसीईआरटी जब तुम टेंथ का पेपर देने जाते हो ना तो मोस्टली पेपर एनसीईआरटी में से आता है। अब वो एनसीईआरटी में कहीं भी आ सकता है, उसकी एक्सरसाइज में से भी और उसके एग्जाम्पल्स में से भी। और ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं, एग्जाम्पल्स को छोड़ देते हैं, सोचते हैं एक्सरसाइज कर ली तो एग्जाम्पल्स हो ही जाएँगे। नहीं, कभी कभार एक्सरसाइज से हार्ड एग्जाम्पल्स हो जाते हैं। तो हमेशा ये हैबिट डालो, अगर तुम एनसीईआरटी करने जा रहे हो तो उनके एक भी एग्जाम्पल्स को मत छोड़ो, ठीक है। सो आज हम वही करेंगे, एग्जाम्पल्स भी करेंगे पहले जैसे हमने 8.1 में किया था, और उसके बाद हम एक्सरसाइज की तरफ बढ़ेंगे। तो एग्जाम्पल सिक्स, एग्जाम्पल फाइव तक मैंने 8.1 में कवर कर लिया है, ठीक है। तो अब एग्जाम्पल सिक्स देखते हैं। इन ट्रायंगल एबीसी, एक ट्रायंगल है हमारे पास ABC, right angle at B, कहाँ बन रहा है राइट एंगल? बी पे। A B is five, A B is five and A C B, A C B is angle C that is thirty degree. तो हमारा जो थीटा है उसकी वैल्यू कितनी दे रही है? Thirty degree. फिगर आपको दी है 8.19, ये फिगर किस हिसाब से? एनसीईआरटी की बुक के हिसाब से, ठीक है। Determine the length of BC and AC, हमें बीसी और एसी निकालनी है। तो मैंने आपको बताया था थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर के सामने हाइपोटेनस और ये बेस, ठीक है। तो हमारे, हमें बेस और हाइपो निकालना है, ठीक है। तो करते हैं स्टार्ट। अब हमारे पास इस बार थीटा है, हमारे पास कोई साइड्स नहीं है, तो हम पाइथागोरस तो लगा नहीं सकते क्योंकि सिर्फ एक साइड नोन है, दो अननोन है। और पाइथागोरस तभी लगती है जब हमारे पास कोई दो साइड नोन होती है और एक अननोन होती है, तो पाइथागोरस तो इसमें लग ही नहीं सकती। तो हम किसका यूज़ करेंगे? Trigonometric ratio for some specific angles जो हमने पीछे पढ़े हैं उनका यूज़ करके हम लेंथ निकालेंगे। तो सबसे पहले क्या लिखते हैं? गिवन, ठीक है।
Given in triangle A B C, A B क्या दे रखा हमें, 5 centimetre, angle B is 90 degree, angle A C B is 30 degree या एंगल सी इज 30 डिग्री। ठीक है, ये हमारा थीटा है। अब हमें क्या दे रखा है, परपेंडिकुलर देख रहा है। चलो अब पहले हम हाइपोटेन्यूज निकाल लेते हैं। अब परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज से रिलेटेड हमने कोई रिलेशनशिप पढ़ा था अपने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में। हमने एक्सरसाइज 1 में क्या पढ़े थे, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो ना, और ये रेशियो क्या बताते थे, रिलेशनशिप किन के बीच का, relationship between sides and angles, sides and angles. तो हमने 8.1 में पढ़े थे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, जो हमें रिलेशनशिप बताते थे साइड्स और एंगल्स के बीच का। तो सिंपल सी बात है ना, अगर ये हमें रिलेशनशिप बता रहे साइड्स एंड एंगल्स के बीच में, तो पाइथागोरस और हाइपोटेन्यूज दोनों साइड है, तो हमारे पास कोई ऐसा रेशो होगा जो इन दोनों, अ, साइड्स में रिलेशन स्टेब्लिश कर रहा होगा। तो हम उस रेशो का पता लगाते हैं। थोड़ा दिमाग पे जोर लगाओ और उस रेशो को सोचो। मैंने आपको एक बहुत अच्छी ट्रिक बताई थी, पी ए, अ, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, करा था हमने ये। This is for sine, this is for cos, this is for tan, और इनके जो कन्वर्जन होते हैं वो इनका ऊपर जाते हैं, कॉसेक, सेक और कॉट। तो हमें क्या चाहिए यहाँ पे, परपेंडिकुलर हाइपोटेनस, और परपेंडिकुलर हाइपोटेनस किसका, अ, किसका रिलेशन कौन दे रहा है, साइन और कॉसेक भी, तो हम साइन ले लेते हैं। तो sine theta is equals to P upon H, that is A B upon A C. यही हो रहा है। थीटा क्या है यहाँ पे, 30 डिग्री, ए बी कितना है 5, और ए सी हमें फाइंड आउट करना है, हाइपोटेनस फाइंड आउट करनी है। साइन 30 की वैल्यू कितनी होती है, 1/2, अभी हम देख कर आए हैं। अब तो सिंपल क्रॉस मल्टीप्लिकेशन है, क्या होगा, ए सी इधर चला जाएगा और 5 से 2 मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ए सी की वैल्यू कितनी आ गई, 10 सेंटीमीटर, क्योंकि यूनिट कितनी है हमारी, सेंटीमीटर। सिंपल, ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट। हमारे पास हाइपोटेनस आ गई कितनी, 10 सेंटीमीटर। अब हमें निकालना है बेस। अब देखो तुम्हारे पास परपेंडिकुलर भी नोन है, हाइपोटेनस भी नोन है, क्या चाहिए, बेस। तो बेस का तो बहुत जनों के साथ रिलेशन बन रहा है, कॉस के साथ भी बन रहा है, टेन के साथ भी बन रहा है, कॉट और सेक के साथ भी बन रहा है, तो कुछ भी ले लेते हैं। चलो टेन ले इस बार। तो टेन थीटा क्या होता है, पी अपॉन बी। पी क्या है, ए बी, और बी क्या है, ए सी, सॉरी बी सी।
तो टेन थीटा कितना है हमारा, थर्टी डिग्री, ए बी कितना है फाइव और बी सी हमें निकालना है बेस। टेन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, वन बाय रूट थ्री। मेरे को तो याद है वैल्यूज, आपको भी हो जाएंगी धीरे धीरे, है ना, थोड़ा टाइम लगेगा। तो बी सी कितना आ गया, simple cross multiplication five into root three centimetre. यही बोला था उसने, बी सी और ए सी, ए सी भी आ गया, बी सी भी आ गया, कोई डाउट? वेरी सिंपल, इजी है ना। देखो लास्ट एक्सरसाइज में हमने देखा था हमें थीटा अननोन था और हमारे पास साइड थी, तो हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज फाइंड आउट किए थे। बट इस एक्सरसाइज में हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू किसी स्पेसिफिक एंगल्स के लिए हमें गिवन होगी और हमें क्या निकालना पड़ेगा, साइड्स और कभी कभार trigonometric ratio for a specific angles. ठीक है, क्लियर है। तो ये क्वेश्चन था जिसमें हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को एक स्पेसिफिक एंगल पे लेके साइड्स निकाली ट्रायंगल की। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। ठीक है, I hope it is very clear to all of you, है ना। एग्जाम्पल सेवन, एग्जाम्पल सेवन कह रहा है एक ट्रायंगल है P Q R, right angle at Q and P Q is three centimetre, P R is six centimetre. तो अब इसमें हमें क्या निकालना है, एंगल निकालना है, थीटा निकालना है। चलो करते हैं। सबसे थीटा क्यू पी आर मतलब ये एंगल पी और थीटा पी आर क्यू मतलब एंगल आर। तो एक बार इसको थीटा ले लेते हैं, फिर इसको लेंगे। तो पहले हम निकालते हैं एंगल पी आर क्यू, ठीक है, इसको हम आर भी लिख सकते हैं। तो सबसे पहले वही लिखेंगे, given in triangle P Q R, Q at 90 degree, P Q is 3 centimetre and P R is 6 centimetre. Clear है। अब हमें इस, इस अभी के लिए हमें क्या फाइंड करना है, P R Q that is angle R, ये हमें फाइंड करना है। फाइंड तो हमें एंगल पी भी करना है, बट फॉर दिस टाइम सिर्फ पी आर क्यू को लेके चलते हैं। तो हमारे पास गिवन क्या है, हमारे पास दो साइड्स गिवन है। अब देखो ये हमारा थीटा है, तो थीटा के सामने वाली क्या हुई, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर के सामने वाली हाइपोटेनस। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस हमने एक पढ़ा था, रेशो होता है, कौन सा रेशो होता है, साइन थीटा। तो थीटा हमारा क्या है यहाँ पे इस वक्त, आर, और पी कितना है हमारा, P Q that is 3, और एच कितना है हमारा, पी आर दैट इज 6। इसको कट कर दूं वन बाय टू, तो साइन आर किसके इक्वल आ गया, वन बाय टू। अब मैं साइन आर तो ठीक है, अब सोचो कि साइन है ना, तो इस वन बाय टू को भी साइन में ही चेंज करना पड़ेगा। तो वन बाय टू कब आता है, मतलब साइन की टर्म्स में हम वन बाय टू को क्या लिख सकते हैं? तो हमने एक पीछे टेबल पढ़ी थी जिसमें साइन की वैल्यू कभी वन बाय टू भी थी। अब वो वन बाय टू किस स्पेसिफिक एंगल के लिए थी, थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है, किस पे थी, साइन थर्टी पे। हमने पढ़ा था sine thirty is equals to one by two ना, तो ये दोनों के एक दूसरे के इक्वल, तो मैं वन बाय टू की जगह साइन थर्टी लिख सकती हूँ। तो साइन से साइन कट और आर कितना आ गया, थर्टी डिग्री। तो इसका मतलब ये थीटा कितना आ गया हमारा, थर्टी डिग्री। क्लियर है, सिंपल है। तो ये थीटा हमारा कितना आ गया, थर्टी डिग्री। क्लियर। अब हमें क्या निकालना है, एंगल आर निकल गया, अब एंगल पी निकालना है। तो एंगल पी पे चलते हैं। अब मैं इस गिवन में ऐड कर दूं, क्या निकालना है हमें, Q P R that is angle P. जो मिडल वाली साइड, जो नाम होता है वही हमें एंगल फाइंड आउट करना होता है, ठीक है। अब देखो एंग, अब ये थीटा है हमारा, तो इसमें थीटा के सामने वाली साइड क्या हो गई, पी, और पी के सामने वाली क्या हो गई, एच, यही होगी ना सामने वाली, और ये बेस। तो अब हमारे पास पी बेस है और हाइपोटेन्यूज है, तो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज किसी रेशो को हम कहते हैं, वो उस रेशो का नाम होता है कॉस थीटा। बेस कितना है पी क्यू और हाइपोटेन्यूज कितनी है पी आर। तो थ्री अपॉन सिक्स सेम काट दो, वन बाय टू। तो मैं क्या लिख सकती हूँ, cos theta is equals to one by two. अब याद करो कॉस थीटा की क्या वैल्यू होती है कॉस के साथ जब वो वन बाय टू के इक्वल होता है, sixty. Cos sixty degree is one by two, तो मैं इसको रिप्लेस कर दूं वन बाय टू को, क्या होगा कॉस सिक्सटी, सॉरी थीटा की तो वैल्यू हमने चेंज ही नहीं करी, क्या थी थीटा की वैल्यू हमारी, पी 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 पी। तो कॉस से कॉस कट गया, P is equals to sixty degree. Clear, बहुत सिंपल था। तो अब हम कैसे, ये P आया हमारा 60 डिग्री, R आया हमारा 30 डिग्री। अब हम कैसे पता चला है कि हमारा आंसर सही है? तो जब हम सिक्स्थ क्लास में थे या सेवेंथ क्लास में आई गेस, हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी जिसको हम कहते हैं angle sum property of a triangle. Angle sum property क्या होती है कि जो तीनों एंगल है एक पर्टिकुलर ट्रायंगल के, उनका जो सम होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, 180 डिग्री। तो लगा लो एंगल P कितना आया हमारा 60, एंगल Q क्या है 90 और एंगल R कितना आया 30। इन तीनों को प्लस करो, क्या ये 180 के इक्वल आ रहा है? यस, बिल्कुल आ रहा है। तो इसका मतलब क्या कर रहा है, ये एंगल सम प्रॉपर्टी को प्रूव कर रहा है, जिससे पता चलता है हमारा आंसर क्या आया, एकदम सही आया है, ठीक है। तो we, uh, we have done example 7। I hope it is very clear to you all. किसी को स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो, और कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछो। चलो हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आप एग्जाम्पल 8, एग्जाम्पल 8 हमें कह रहा है कि साइन ए माइनस बी, अब ए माइनस बी यहाँ पे क्या है, ये पूरा थीटा, ए प्लस बी यहाँ पे क्या है पूरा थीटा, तो इसमें कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो sine A minus B equals to one by two, cos A plus B equals to one by two, then find A and B. Okay let's try. क्या कह रहा है वो, कह रहा है sine A plus sorry A minus B कितना है वन बाय टू, तो वही करेंगे हम, साइन की कोई ऐसी वैल्यू देखेंगे जो हमारी वन बाय टू के इक्वल हो। अभी हमने पीछे देखी थी, अभी हमने देखी थी कि जो साइन 30 होता है वो वन बाय टू होता है, तो मैं कर दूं साइन ए माइनस बी, मैं वन बाय टू को किसके इक्वल लिख सकती हूँ, साइन 30। देखो बच्चों, वैसे ये इसमें लिखने की ज़रूरत नहीं होती, बट जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, अगर आप ब्रैकेट डाल के इसको बिकॉज करके या कुछ करके लिखो, या इसको इक्वेशन 1 डाल के यूजिंग इक्वेशन 1 लिखो, तो ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है एग्जामिनर भी, क्योंकि एग्जामिनर को फिर सोचना नहीं पड़ता, एग्जामिनर को चीज़ें दिखती हैं और वो लगातार धड़ाधड़ नंबर देता है, तो ये अच्छा तरीका होता है। बट एक दो नंबर का क्वेश्चन आ रहा है तो ये मैंडेटरी नहीं होता, बट अगर 4 या 5 मार्क्स का कोई क्वेश्चन आ रहा है तो अगर आप ये चीज़ मेंशन करते हो, ये यूजिंग दिस, यूजिंग इक्वेशन 1, या मैं इसको इक्वेशन 1 नाम दे के लिख दूँ यहाँ पे यूजिंग इक्वेशन 1, तो वो अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है। या कोई आइडेंटिटी यूज़ हो रही है तो यूजिंग दिस आइडेंटिटी, तो वो एग्जामिनर पे एक अच्छा इम्पैक्ट छोड़ता है, ठीक है। तो ट्राई करोगे ये सब चीज़ें आप करो। साइन से साइन कट गया, तो ए माइनस बी क्या आ गया हमारा 30 डिग्री, इक्वेशन वन ले लेते हैं इसे, ठीक है। सेम इसमें करते हैं, क्या दिया है, cos A plus B is equals to one by two. अब मैंने कॉस का भी अभी हमने पीछे देखा था कि जो कॉस सिक्सटी डिग्री होता है वो वन बाय टू के इक्वल होता है, तो हम इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। क्या होता है कॉस सिक्सटी से मैं इसको रिप्लेस कर दूं, हाँ कर दूं, कर सकते हैं, ठीक है। तो ए प्लस बी क्या आया, सिक्सटी डिग्री। इसको मैं इक्वेशन टू ले लेती हूँ। अब तो इक्वेशन सॉल्व करनी तो यार सबको ही आती है ना, सेवेंथ एट्थ में ही हम पढ़ लेते हैं substitution method, elimination method, cross multiplication method, पर इतना आगे जाने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि मेरे हिसाब से जो मुझे लगता है सबसे ईजी होता है एलिमिनेशन मेथड, आपको सब्स्टिट्यूशन लगता है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन की तो यहाँ कोई ज़रूरत भी नहीं है, यहाँ तीन वेरिएबल भी नहीं है ना सॉल्व करने के लिए, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हम ज़्यादातर थ्री वेरिएबल्स में यूज़ करते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ सब्स्टिट्यूशन या एलिमिनेशन करेंगे तो हम इसको करते हैं एलिमिनेशन से, वो ज़्यादा ईजी पड़ता है, ठीक है। यूजिंग एलिमिनेशन मेथड, अब हम एलिमिनेशन किस पे यूज़ कर रहे हैं, ऑन इक्वेशन वन एंड टू, इन्हीं पे यूज़ कर रहे हैं हम। So A minus B is equals to thirty degree, A plus B is equals to sixty degree. अब देखो बच्चों, इसमें मुझे साइन चेंज करने की तो ज़रूरत है नहीं क्योंकि एक वेरिएबल पहले से अपोजिट साइंस में है, तो एक कट गया, ये दोनों प्लस के थे तो ये टू ए हो गया, और ये भी प्लस के थे तो ये हो गया नाइन्टी डिग्री, और टू वहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर्टी फाइव डिग्री। क्लियर है? इजी था, बहुत इजी था। ए की वैल्यू आ गई फोर्टी फाइव। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, बी। तो मैं यहाँ लिख दूँ, किसी भी एक इक्वेशन में ए की वैल्यू पुट कर दूँ, using one, A minus B is equals to forty five degree. तो ए हमारा कितना है, forty five minus B equals to thirty, B उधर चला जाएगा और, अ, थर्टी इधर आ जाएगा, तो थर्टी इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस का, और बी उधर जाके पॉजिटिव, तो बी की वैल्यू क्या आ गई, forty minus forty five minus thirty, fifteen degree. अब देखो उसने बोला था जो ए प्लस बी होना चाहिए वो जीरो से बड़ा होना चाहिए, तो ए प्लस बी कितना आ रहा है, forty five plus fifteen is sixty, zero से बड़ा है, और उसने बोला था नाइन्टी से छोटा या नाइन्टी से इक्वल होना चाहिए, तो sixty is smaller than ninety, तो हमारी कंडीशन फुलफिल हो गई। और उसने बोला था जो ए है वो बी से बड़ा होना चाहिए, तो ए क्या होना चाहिए, बी से बड़ा है, forty five is greater than fifteen, सारी कंडीशन फुलफिल हो गई।
इट्स मीन्स कि हमारा जो क्वेश्चन है उसका जो आंसर आया वो एकदम करेक्ट आया। ठीक है, आप इसको सब्सटीट्यूशन से भी कर सकते हैं। सब्सटीट्यूशन से कैसे, किसी भी एक इक्वेशन से आप किसी वन वेरिएबल की वैल्यू निकाल लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ ए की वैल्यू निकाल दी, क्या आती थर्टी प्लस बी। अब उस ए की वैल्यू को मैं दूसरी इक्वेशन में पुट करके बी की वैल्यू फाइंड आउट कर लेती और उस बी की वैल्यू को ए की वैल्यू किसी भी इक्वेशन में ए के साथ पुट कर देती। तो वो सब्सटीट्यूशन होता है, किसी भी एक पर्टिकुलर वेरिएबल की फाइंड आउट करके वैल्यू दूसरी इक्वेशन में पुट करना और उस पर्टिकुलर वेरिएबल की वैल्यू फाइंड आउट कर लेना, ये सब्सटीट्यूशन होता है। बट एलिमिनेशन ज़्यादा इजी पड़ता है, कैलकुलेशन कम होती है इसमें। ठीक है, उसमें थोड़े स्टेप्स बढ़ जाते हैं तो वो टाइम कंज्यूमिंग होता है, पर एलिमिनेशन हमारा टाइम कंज्यूमिंग नहीं होता। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ये सबको क्लियर है। अब आती है हमारी एक्सरसाइज 8.2। 8.2 का पहला क्वेश्चन है इवेल्युएट द फॉलोइंग। इस पूरे को इवेल्युएट करना है, इसका पहला पार्ट है। सिंपल है, एंगल्स दे रखे हैं, वैल्यू पुट करनी है। तो साइन 60 क्या होता है, साइन 60 इज रूट थ्री बाई टू इन मल्टीप्लाई है, कोई साइन नहीं, मतलब multiply root three is one root three, root cos thirty is root three by two plus sine thirty is one by two into cos sixty is one by two. ठीक है, ये इसकी वैल्यू होती है। मुझे तो टिप्स पे लर्न है, आप लोगों को भी लर्न करनी है। ठीक है, लर्न जैसे जैसे जितने क्वेश्चन सॉल्व करोगे, जितनी जितनी ज़्यादा आप अपने आप को टाइम दोगे ट्रिगो के साथ, उतनी ज़्यादा ट्रिगो इजी लगेगी। नहीं तो ट्रिगो से बच्चे बहुत ज़्यादा डरते हैं। और हमेशा याद रखना, ट्रिगो कम से कम ट्रिगो ट्वेंटी मार्क्स की आती है एग्जाम में, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव, और twenty two twenty five free के नंबर होते हैं अगर जिस बच्चे ने ट्रिगो पे अपना हाथ जमा लिया। ट्रिगो बहुत ईजी है, कुछ नहीं है, कुछ आइडेंटिटीज़ होती है, उन आइडेंटिटी उन आइडेंटिटी को मैं आपको कहाँ से आई है, कैसे आई है वो भी बताऊंगी, बल्कि उन वो कहाँ से आई है उनका प्रूफ नहीं आता टेंथ में, पर फिर भी हमें नॉलेज होनी चाहिए। तो अभी नेक्स्ट एक्सरसाइज में हम वो भी पढ़ेंगे, बट फॉर दिस एक्सरसाइज आपको ये वैल्यूज़ लर्न होनी चाहिए। और ये वैल्यूज़ कैसे लर्न होगी मैंने आपको बता दिया है, तो प्लीज़ अपनी इस चीज़ की प्रैक्टिस करो। फिर भी कोई डाउट आता है तो प्लीज़ मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछो, या मेरे ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप इस नंबर पे, ये this is my WhatsApp number, you can contact me on this. ठीक है, और मैं बहुत जल्द आप लोगों के लिए लाइव सेक्शन भी रखूँगी, जिसमें आप लाइव सेशन में आप मेरे से कोई भी डाउट पूछ सकते हो किसी भी उस सेशन में, उसी वक्त पर्टिकुलर टाइम में, जब तक वो सेशन चलेगा, तो वो ज़्यादा हेल्पफुल होगा। बट आपको बेसिक पता होना चाहिए। हम उसमें लाइव सेशन में भी हम पूरा करेंगे, शुरू से करेंगे एकदम, ठीक है, एकदम स्टार्टिंग से। बट अभी हम जो ये काम कर रहे हैं इससे भी आपको चीज़ें क्लियर होंगी, बिकॉज एग्ज़ाम्स आने वाले हैं ना, एग्ज़ाम्स आर वेरी नियर। तो we will also <clears throat> provide you live sessions, और we will also provide your live doubt session also, ठीक है। हम सब कुछ करेंगे, बट सिर्फ एक चीज़ चाहिए होगी उन सब चीज़ों में, मेहनत, हार्डवर्क जो आपको करना पड़ेगा, ठीक है। बेसिक क्लियर्स होंगे तो चीज़ें जल्दी कैच होंगी। क्लियर है? करते हैं इसको सॉल्व सिंपल मैथमेटिक्स से। अब तो root three into root three क्या होता है, थ्री, क्योंकि root three into root three is root three का होल स्क्वायर, स्क्वायर से रूट कट जाता है। Two into two is four, one into one is one, two into two is four, तो four upon four that is one. Simple answer. इसको करते हैं <clears throat> टू, टेन स्क्वायर फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, वन। अब देखो टेन स्क्वायर लिखा है, टेन स्क्वायर थीटा क्या होता है, इससे कुछ नहीं होता, टेन थीटा का होल स्क्वायर होता है। तो मैंने वही करा है, टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होती है, उसका होल स्क्वायर कर दिया, ठीक है। प्लस सिंपल कॉस थर्टी कितना होता है, रूट थ्री बाई टू का whole square, minus sine square sixty is root three by two का होल स्क्वायर। इसको सॉल्व करने की ज़रूरत है तो कट ही गया, plus minus minus zero, two into one is two. Simple था बहुत, कोई डाउट होना तो नहीं चाहिए, फिर भी अगर आप बच-, बच्चे कोई आपका डाउट है तो प्लीज़ पूछो, feel free to ask, comment box में पूछो, मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी, ठीक है। या you can message me on this number, I will clear your doubt. Okay, let's move to next question. हाँ, इसका थर्ड पार्ट, हम ये पार्ट कर रहे हैं third. Cos forty five is one root one upon root two, sec thirty क्या होता है, <clears throat> अच्छा कॉस थर्टी क्या होता है, root three by two, sec क्या होता है उसका रेसिप्रोकल, तो cos root three by two होता है तो सेक कितना होगा, two by root three, plus cosec thirty क्या होता है, साइन थर्टी क्या होता है, वन बाई टू, तो कॉस थर्टी क्या होगा उसका रेसिप्रोकल टू। <clears throat> ले लो LCM, one by root two, two plus two root three upon root three, कुछ नहीं होगा, सिंपल सा है, रूट थ्री ऊपर चला जाएगा और रूट टू के साथ ये two plus two root three multiply जाएगा। आपका ये इतना आंसर इनफ है, इसको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये क्वेश्चन, अ, ज़्यादा नंबर में आता है तो आप इसको रैशनलाइज करो, वरना इतना इनफ है, ठीक है। तो ये हमारा आंसर है। और आप इसमें से चाहो तो रूट टू भी कॉमन लगा सकते हो। देखो एक सिंगल डिजिट के अंदर दो रूट की वैल्यू होती है, मैं टू को ऐसे लिख सकती हूँ ना, तो इन दोनों टू में रूट टू होगा, तो मैं रूट टू कॉमन निकाल लूँ, root two into root two, क्या हो जाएगा, root two plus root two into root three, यही होगा। और इसको मैं क्या लिख सकती हूँ, root three, root two into root it's two और root two plus root six, this is your answer. और you may more rationalise it, हम इसको रेशनलाइज कर सकते हैं। रेशनलाइज आपको पता है क्या होता है, मल्टीप्लाई हो जाता है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से दोनों से with a change in sign, plus है तो माइनस हो जाएगा। तो आप यहाँ भी आंसर छोड़ सकते हो अपना और इतना भी सॉल्व कर सकते हो और आगे रेशनलाइज भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए इतना ही था। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फोर्थ देखो, ये वाला, ये पार्ट मैं रफ कर दूं, क्लियर हो गया होगा सबको, है ना। देखो फोर्थ पार्ट, साइन थर्टी वन बाय टू, tan forty five one, cos sixty, sine sixty कितना होता है रूट थ्री बाई टू, तो ये कितना हो जाएगा two by root three, reciprocal. Clear है। सेक थर्टी, कॉस थर्टी कितना होता है रूट थ्री बाई टू, तो ये कितना हो जाएगा two root three by two. Cos sixty one by two plus one, simple है। अब देखो या तो इसका, इसमें देखो कुछ नहीं है, सिर्फ साइन का चेंज आ रहा है ना, ये तीनों प्लस प्लस में और ये माइनस माइनस में। अगर मैं इसमें माइनस का साइन भी कॉमन ले लूँ तो ये दोनों माइनस में हो जाएंगे, और उसमें से लूँ तो फिर एक प्लस एक माइनस हो जाएगा, नहीं हो पाएगा ना सॉल्व। तो प्रॉपर इसका एलसीएम ही हमें लेना पड़ेगा। इसका एलसीएम आएगा two root three, root three plus two root three minus four, यही होगा ना। टू रूट थ्री को टू से डिवाइड करेंगे तो रूट थ्री बचा, और टू बाय रूट थ्री से करेंगे तो टू बाय रूट थ्री आया, और टू रूट थ्री को रूट थ्री से करेंगे तो रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा, कितना आएगा फोर। सेम इसका होगा, एलसीएम लिया two root three, root three से रूट थ्री कट गया तो फोर, टू से टू कट गया तो रूट थ्री प्लस वन कुछ नहीं है तो टू रूट थ्री, ये कट गया। अब root three plus two root three is three root three minus four, और ये कितना आ गया same three root three plus four. आप यहाँ भी आंसर छोड़ सकते हो और इसको रेशनलाइज भी कर सकते हो। तो ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। फिर हम करते हैं fifth part, same five cos sixty is what one by two, one by two का होल स्क्वायर क्योंकि स्क्वायर है हमारा, plus four sec square, four sec thirty, तो सेक थर्टी कितना होता है cos thirty is root three by two, तो sec thirty is two by root three का whole square, minus tan forty five is one, उसका स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देंगे। Sine thirty one by two पर स्क्वायर है तो whole square, cos thirty is root three by two पर स्क्वायर है तो होल स्क्वायर। क्लियर है? कितना आएगा answer five into one by four plus four into four by three minus one One by four plus three by four, यही होगा। ये पार्ट सबको क्लियर है ना? मैं इसको रफ कर रही हूँ। देखो क्या होगा अब, five into one five by four plus four four जा sixteen by three minus one upon में फोर अपॉन फोर, ये तो कट गया वन। अब इसका एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम कितना आएगा, फोर और थ्री का ट्वेल्व, तो फोर की टेबल में ट्वेल्व थ्री पे आता है फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री की टेबल में ट्वेल्व फोर पे आता है सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर माइनस ट्वेल्व, यही होगा। आंसर क्या आएगा, प्लस, पहले इसको माइनस कर दो, three plus sixty four by twelve, तो आंसर कितना आ गया sixty seven by twelve. This is your answer. सारे पार्ट्स हो गए फर्स्ट क्वेश्चन के। कोई डाउट, किसी को स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो, कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the correct option and justify your answer. हमें इसमें से ऑप्शन चूज करना है और अपना आंसर जस्टिफाई करना है। तो पहले हम इसको एल एच एस को अपना सॉल्व करते हैं लेफ्ट हैंड साइड को, फिर देखेंगे हमारी आर एच एस क्या आती है, ठीक है। तो two, ten, tan thirty is one by root three, one plus same one by root three का होल स्क्वायर हो जाएगा बस। कितना आ गया टू रूट थ्री, नीचे क्या आ गया one plus one by three, ले लो LCM two by root three upon three plus one by three, क्या आ गया two by root three four by three. मैंने आपको बताया था एक डिजिट में दो रूट की वैल्यू होती है, तो एक रूट इससे कट जाएगा, क्या बचेगा यहाँ रूट थ्री, और इससे ये कट गया टू, तो रूट थ्री ऊपर चला गया, रूट थ्री बाय टू, ये हमारा आंसर आया। अब हमें देखना है रूट थ्री बाय टू किसके इक्वल आएगा। साइन थर्टी कितना होता है one by two, tan sixty कितना होता है रूट थ्री, कॉस सिक्सटी कितना होता है one by two, sine sixty कितना होता है रूट थ्री बाय टू। तो मैं रूट थ्री बाय टू को क्या लिख सकती हूँ साइन सिक्सटी, इसका मतलब है हमारा ऑप्शन ए सही है, किसके इक्वल होगा साइन सिक्सटी के, बाकी सारे ऑप्शन गलत है। क्लियर है क्वेश्चन? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहे हैं one mine one minus tan square forty five, तो टेन फोर्टी फाइव इज वन, उसका whole square, same one plus one का होल स्क्वायर, तो one minus one, one plus one, zero, zero by two is zero. देखते हैं अब जीरो किसकी वैल्यू होती है, ये है, ये ऑप्शन हमारा डी मतलब करेक्ट है, पर देख लेते हैं क्या पता हमारा आंसर कहीं और भी आ रहा हो। Sine forty five is one by root two, नहीं हो सकता, वन नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। Tan ninety is what, टेन नाइन्टी क्या होता है, साइन नाइन्टी अपॉन कॉस नाइन्टी, तो साइन नाइन्टी क्या होता है वन और कॉस नाइन्टी ज़ीरो, तो ये कितना होता है हमारा नॉट डिफाइंड, ज़ीरो किसी को डिवाइड नहीं कर सकता, तो इसका मतलब हमारा ऑप्शन डी क्या है, करेक्ट है, बाकी सारे ऑप्शंस गलत है। दूसरा क्वेश्चन देखें, बहुत इजी था। साइन टू ए, तो साइन टू ए का मतलब क्या है, जो थीटा है वो हमारा टू से मल्टीप्लाई हो रहा है, है ना, इक्वल्स टू टू साइन है। तो अब हमें बोला है कि ए की वैल्यू बताओ जब ये दोनों इक्वल हो, ठीक है। देख लेते हैं, सबसे पहले हम लिखते हैं हमारा थीटा कितना ले लेते हैं, ज़ीरो डिग्री, तो sine zero is two into zero is zero equals to two sine zero, यही होगा। साइन ज़ीरो कितना होता है ज़ीरो और two into zero is zero, तो L H S is equals to R H S हो गई, तो मतलब ये वाला ऑप्शन हमारा सही है, करेक्ट है। मतलब अब तो हमें पता चल गया ये ऑप्शन सही है तो बाकी सारे गलत ही होंगे, बट फिर भी मैं आपको एक ऑप्शन और ट्राई करके दिखाती हूँ जिससे आपको प्रूव हो जाए कि हाँ ये वाला गलत है। साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी की जगह कुछ और ले लेते हैं, साइन सिक्सटी को हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ट्वेंटी हो जाएगा और वो चीज़ आपके सिलेबस में नहीं है ना, तो फोर्टी फाइव ले लेते हैं। Sine two into forty five is ninety and two into sine forty five, ये तो हो ही नहीं सकता कहीं से भी। Sine ninety is one, two into one by root two cut जाएगा, रूट टू बचेगा, तो one is not equal to root two, तो ये हमारा गलत है। तो इसका मतलब हमारा ज़ीरो ऑप्शन ज़ीरो डिग्री सही है। हमारे हमको पहले ही ऑप्शन में आंसर मिल गया तो हम बाकी ऑप्शंस में जाके क्यों मेहनत वेस्ट करें। क्लियर है? तो इतना ठीक है, ये क्लियर है सबको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Two tan thirty, two into tan thirty कितना होता है one by root three, one minus one by root three का होल स्क्वायर, तो two by root three one, ये थ्री हो जाएगा ना, क्योंकि क्यों होगा बच्चों, वन बाय थ्री होगा, फिर इसका एलसीएम लेंगे तो थ्री हो जाएगा। ये अभी हमने ऐसे ही क्वेश्चन पीछे किया, इसीलिए मैंने यहाँ पर डायरेक्ट स्टेप कर दिया कि सबको क्लियर होना चाहिए ये चीज़, ठीक है। फिर भी कोई डाउट है तो पूछ लेना। रूट थ्री बचा, टू से टू कट गया, कितना आ गया, ये ऊपर चला जाएगा रूट थ्री, क्योंकि मैंने आपको बताया था ये इससे मल्टीप्लाई होता है और ये इससे मल्टीप्लाई होता है, तो ये इधर कुछ नहीं है तो वन से मल्टीप्लाई होगा तो रूट थ्री बचेगा। तो रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है, sine thirty is one by two, wrong, tan sixty is root three, right, sine sixty is root three by two, wrong, cos sixty is one by two, wrong. तो option C is correct, answer is root three, that is tan sixty. Clear है? बहुत इजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
क्वेश्चन थ्री कह रहा है सेम एग्जाम्पल नाइन की, एग्जाम्पल एट और नाइन आई गेस ना, I don't know the right number of example, same उसकी तरह है। ए बी सी रूट थ्री दिया तो ये पूरा क्या है, एक थीटा है। तो टेन की टर्म्स में रूट थ्री कब आता है, अभी हमने पीछे देखा टेन सिक्सटी पे आता है, टेन से टेन कट गया तो ए प्लस बी क्या हो गया हमारा सिक्सटी डिग्री। ये बनी हमारी first equation. Same tan A minus B के साथ करते हैं, वन बाय रूट थ्री, तो वन बाय रूट थ्री किसके इक्वल होता है, टेंस की टर्म्स में, टेन थर्टी, तो ए माइनस बी क्या आ गया thirty degree. Second equation same elimination use करते हैं, यूजिंग एलिमिनेशन, मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, method on equation one and two कर लेते हैं। A plus B is sixty degree, A minus B is thirty, two A plus हो जाएगा और ये नाइन्टी, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, टू वहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा, ए इज फोर्टी फाइव डिग्री। अब क्या निकाल लो, बी निकाल लो किसी भी एक इक्वेशन को यूज करके, मैं इक्वेशन वन यूज कर लेती हूँ। Using equation one, A plus B is sixty degree, A कितना आया हमारा forty five plus B equals to sixty degree, B is fifteen degree. आ गई दोनों की वैल्यू, कंडीशन भी फुलफिल हो रही है। ए प्लस बी क्या होना चाहिए, जीरो से बड़ा, बड़ा है दोनों, forty five plus fifteen is sixty, greater than zero, but ninety से छोटा होना चाहिए और या उसके इक्वल होना चाहिए। तो sixty is A plus B what, sixty degree, और sixty is less than ninety degree, और ए हमारा बी से बड़ा होना चाहिए, तो forty five is greater than fifteen, ये भी कंडीशन फुलफिल है। इसका मतलब हमारा आंसर एकदम करेक्ट है। This question is same as the example we have done earlier, ठीक है, क्लियर है ये सबको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। So this is the true false and the last question of eight point two. देखो मैंने आपको, हमने फर्स्ट एक्सरसाइज में भी ट्रू फॉल्स करे थे जब हमारे पास सेम क्वेश्चन आया था कि जो कॉट ए है इस, इसको हम कॉट एंड ए लिख सकते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि इसका इसके बिना तो थीटा के बिना कोई वजूद ही नहीं है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो का, और ना इनके बीच में कोई अर्थमेटिक अर्थमेटिक ऑपरेशन होता है, प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई, कोई ऑपरेशन इनके बीच में नहीं होता। ये एक सिंपल एक्सप्रेशन है कॉट थीटा कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो किसी पर्टिकुलर थीटा के लिए। तो पहला ट्रू फॉल्स यही कह रहा है कि <coughs> sorry, sine A plus B is equal to sine A plus B. Sine A plus B ये क्या हमारा थीटा, क्या हम मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ sine A plus sine B? No, मैंने नहीं लिख सकता, क्योंकि ये पूरा एक थीटा है, ये कोई मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है साइन से दो बार, कोई इसमें अर्थमेटिक ऑपरेशन नहीं लग रहा है, ये एक पर्टिकुलर थीटा है। तो ये हमारा पहला आंसर क्या हुआ, फॉल्स। अब कह रहा है the value of sine theta increases as theta increases, yes true. मैंने आपको जब टेबल कर रहे थे जब ही बताया था, 0, 30, 45, 60, 90। क्या थी 0 पे? 0, 1 by two, 1 by root two, root three by two और 1। क्या हो रहा है, जैसे थीटा इंक्रीज हो रहा है वैसे साइन थीटा की वैल्यू इंक्रीज हो रही है, यही उसने पूछा है, तो ये ट्रू कि जब value of sine theta increase as theta increase, जैसे जैसे थीटा इंक्रीज होता है वैसे ही साइन थीटा की वैल्यू इंक्रीज होती है, यस इंक्रीज होती है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है क्या कॉस थीटा की वैल्यू भी इंक्रीज होती है, देख लेते हैं, देख लेते हैं भाई कॉस थीटा की होती है नहीं होती। कॉस थीटा 0 पे क्या था 1, 30 पे क्या था root three by two, forty five पे one by root two, one by two और 0। हाँ तो कॉस थीटा बढ़ रहा है, 0 पे तो 1 था, फिर थीटा बढ़ा रूट थ्री बाई टू हो गया, फिर 45, फिर और कम हुआ, फिर और कम हुआ, फिर 0 हो गया, तो ये तो गलत हो गया, इंक्रीज नहीं हो रहा, ये क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो sine theta is, sine theta increases when theta increases but cos theta is decreases when theta increases. ठीक है, जब थीटा इंक्रीज होता है तो कॉस थीटा डिक्रीज होता है, पर साइन थीटा इंक्रीज होता है। फोर्थ पार्ट है, क्या कॉस थीटा और साइन थीटा सारी वैल्यूज के लिए सेम है? अभी हमने ये करा कि जब साइन थीटा क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, थीटा बढ़ रहा है, और कॉस थीटा डिक्रीज हो रहा है जब थीटा बढ़ रहा है, तो ये तो यही प्रूव हो रहा है कि ये दोनों इक्वल नहीं है। फिर भी मैं आपको टेबल के हिसाब से लिख के दिखा देती हूँ। साइन थीटा 0 पे क्या था, 0, इस पे क्या था वन बाय टू, इस पे क्या था वन बाय रूट टू, इस पे था रूट थ्री बाय टू और इस पे था 1। साइन जब हमारा थीटा हमने 0 लिया तो कॉस थीटा 1 है और साइन थीटा 0 है, इक्वल है, कंडीशन फॉल्स, ट्रू नहीं है। अगर हमारी किसी भी कंडीशन को जब वो लेके चलता है, उसने क्या बोला, all values, all values of theta. देखो यहाँ पे ये कंडीशन फुलफिल हो रही है, 45 पे ये भी वन बाय रूट टू है, ये भी वन बाय रूट टू है। यहाँ पे sine theta cos theta equal है, बट ये तो सिर्फ एक कंडीशन फुलफिल कर रहा है, बाकी सारी कंडीशंस देखो, सारी कंडीशन फॉल्स है। तो मैथ्स उसी चीज़ पे एप्लीकेबल होती है, उसी चीज़ पे हमारी सारी वैल्यू, जब वो कंडीशन हर वैल्यू पे फुलफिल हो रही है तभी वो चीज़ ट्रू होती है। बट इसने क्या करा, सिर्फ एक वैल्यू पे ये ट्रू है, बाकी सारी वैल्यूज पे ये फॉल्स है, तो इसका मतलब ये कंडीशन हमारी फॉल्स है। Sine theta cos theta equal नहीं होंगे सारी वैल्यूज ऑफ थीटा के लिए। Cot A is, uh, not defined for zero, देख लेते हैं वो कह रहा है जो कॉट ए है, इसका मतलब जो कॉट थीटा है वो क्या है, नॉट डिफाइन है जब हम थीटा की वैल्यू क्या ले लेते हैं, जीरो डिग्री, उसने ये बोला हमें, तो देख लेते हैं कॉट जीरो को मैं कैसे लिख सकती हूँ, cot zero degree is cos zero upon sine zero लिख सकती हूँ। ये फॉर्मूला पढ़ा था हमने फर्स्ट एक्सरसाइज में ही, कॉस जीरो कितना होता है वन, साइन जीरो कितना होता है जीरो। ये तो ऑब्वियसली नॉट डिफाइंड है क्योंकि जीरो किसी भी चीज़ को डिवाइड नहीं करता, वो डिवाइड हो जाता है पर वो किसी को डिवाइड करता नहीं है। तो ये हमारी क्या है कंडीशन, ये कि कॉट जीरो क्या होता है, नॉट डिफाइंड होता है, तो ये ट्रू है। तो ये हो गई हमारी एक्सरसाइज 8.2 यहाँ पे कंप्लीट। आई होप आप सबको ये बहुत क्लियर होगी। अगर आपके पास कोई भी डाउट आता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछो, और you have my WhatsApp number, आप इस पे व्हाट्सअप करके ही पूछ सकते हो। और फिर भी अगर आपका, मैं पूरी कोशिश करूँगी कि जब आप मेरे को मैसेज करो या कमेंट बॉक्स में कोई डाउट पूछो तो मैं उसको क्लियर करूँ। अगर वो फिर भी रह जाता है तो हम आपको लाइव सेशन और डाउट, डाउट सेशन भी प्रोवाइड करेंगे बहुत जल्दी। तो please be connected with us, और कोई भी डाउट आता है तो प्लीज़ पिंग मी, ठीक है। So done for today, thank you to all, okay, bye bye.